अमरित की खेती एक बार भगवान बुद्ध विच्छा के लिए एक किसान के यहां पहुँचे तथागत को विच्छा के लिए आया देख किसान उपेच्छा से बोला श्रवन मैं हल जोता हूँ और तब खाता हूँ तुम्हें भी हल जोतनक और बीच बोना चाहिए और तब खाना खाना चाहिए भुद्ध ने कहा महराज मैं भी खेती ही करता हूँ इस पर किसान को जिग्यासा हुई और वह बोला मैं ना तो तुम्हारे पास हल देखता हूँ ना बैल और ना ही खेती का स्थल्व तब आप कैसे करते हैं कि आप भी खेती ही करते हो आप कृपया अपनी खेती के सम्मंद में समझाएं बुद्ध ने कहा महराज मेरे पास स्रद्धा का बीज तपस्या रूपी वर्षा वा प्रजा रूपी जोत और हल है पाप विरूत का दंड है विचार रूपी रस्ती है इस्मृति वा जागरुकता रूपी हल की हाल तथा पेनी है मैं बचन और कर्म से साइयत रहता हूँ मैं अपनी उस खेती को वेकार भास से मुक्त कराता हूँ और आनंद की फसल काट लेने तक रितन सील रहने वाला हूँ आप्रमाद मेरा वैल है जो बाधाएं देखकर भी पीछे मुझे नहीं मोड़ता वह मुझे सीधा सांती धाम तक से तक ले जाता है इस प्रकार मैं अमरित की खेती करता हूँ